तो साफ तौर पर हम देख पा रहे हैं कबूल जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कबूल जी, ओपिनियन पोल TV9 bharatvarsh का आ गया है, जिसमें साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी को तिहत्तर सीटें, भारतीय जनता पार्टी को एनडीए गठबंधन जो है उसको तिहत्तर सीटें, बीजेपी के खाते में सत्तर, RLD को दो, अपना दल को एक और इंडिया गठबंधन उसके खाते में सात सीटें बताई जा रही हैं, इसमें कांग्रेस एक और समाजवादी पार्टी छह सीटें जीतती दिखाई दे रही है TV9 bharatvarsh के ओपिनियन पोल पर। तो आपकी टिप्पणी चाहूंगा इस ओपिनियन पोल पर शुरुआत में।
दरअसल ये पूरी स्थिति मुझे लगता है 2000 जो है 14 के चुनाव की जैसी बनती हुई दिख रही है और नतीजे भी लगभग 2014 के ही दिख रहे हैं। लेकिन इस बार थोड़ा सा परिस्थिति ये बदली है, कांग्रेस जो पिछले 2014 में दो सीटें जीती थी वो एक सीटें दिखती जीत रही है और जो समाजवादी पार्टी पाँच सीटें जीती थी वो बढ़ के छः सीटों पे हो रही है।
हम्म।
और क्योंकि उत्तर प्रदेश का जो स्थिति है वो कमोबेश जो है मुझे 2014 के ही चुनाव की तरह दिख रहा है, जहां बसपा अलग चुनाव लड़ रही है।
जी।
उस 2014 में कांग्रेस और सपा अलग-अलग लड़ी थी, लेकिन इस बार एक है। लेकिन इनके एक होने से कोई नया वोट बैंक इनके साथ जुड़ नहीं रहा है, इसीलिए नतीजों में भी कोई तब्दीली होती मुझे दिख नहीं रही है।
हम्म।
एक चीज़। दूसरी तरफ यह है कि अभी ये क्योंकि सर्वे है, अभी ओपिनियन सर्वे अभी सारे कैंडिडेट आए नहीं हैं, सारे कैंडिडेट आएंगे तो मुझे लगता है स्थितियां कुछ अलग दिखेंगी।
जी।
अभी जो मौजूदा स्थिति है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने अपने इलेक्शन कैंपेन को प-, सबसे पहले आगे बढ़ाया, प्रचार किया, कैंडिडेट उतारे, और मुझे लगता है अभी बसपा के कैंडिडेट आने शुरू हुए हैं। बसपा के कैंडिडेट आने के बाद, समाजवादी पार्टी के सारे कैंडिडेट आने के बाद मुझे लगता है स्थितियां बदलेंगी। भारतीय जनता पार्टी जिन सीटों पे सबसे ज़्यादा चुनौतियां हैं उन सीटों पे अभी तक बीजेपी ने अपने कैंडिडेट नहीं खोले हैं। तो मुझे लगता है कि ऐसे में जो अभी ओपिनियन पोल है उस पर हम अगर किसी नतीजे में जाएं तो मुझे लगता है वो सही नहीं है, क्योंकि जब तक भारतीय जनता पार्टी के जो सबसे कमज़ोर गण हैं, आप देख लीजिए, चाहे वो मुरादाबाद हो या फिर स-, आप बढ़िए इधर आ जाइए बिजनौर हो, तो मुझे लगता है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश और ज-, मैंने इन इलाकों में 2022 के चुनाव भी देखा है, ये वही इलाके हैं जहां पे सबसे ज़्यादा जो है भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ था।
जी।
तो मुझे नहीं लगता कि भा-, हालांकि ये बात है, भारतीय जनता पार्टी ने एक बात कहा है कि अपने जो गठबंधन का कुनबा है उसको बढ़ाया है, सुभाषपा को ओम प्रकाश राजभर, RLD को साथ में लेके आई है, तो थोड़ा सा उत्तर प्रदेश में अपने आप स्थिति को मजबूत किया है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन क्या वोटों को एक साथ बहुत सारी चीज़ें हैं, क्या अलायंस के आने साथ वोट जुड़ेंगे? जैसे मुझे लगता है सुभाषपा के आने से वो जुड़ रहा है, और बीजेपी RLD जो खासतौर से जाट वोटों के आधार रही है, मुझे लगता है जाट पहले से भारतीय जनता पार्टी के साथ रहा है, उसके साथ दूसरा वोट कौन सा आ रहा है, जो जब तक, जब तक उसके साथ दूसरा वोट नहीं आएगा मुझे लगता है वो चुनौती नहीं।
जी। हम्म।
जैसे हमने कहा ना कि इंडिया गठ, मतलब सपा गठबंधन और कांग्रेस का है, इसके साथ कोई नया वोट नहीं है।
हम्म।
यादव मुस्लिम दो वोट यूनाइट हैं, पश्चिम उत्तर प्रदेश में मुस्लिम के सिवा कोई दूसरा वोट नहीं है, तो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी को कैसे चुनौती दे पाएंगे?
जी। हम्म।
एक चीज़ ये है। दूसरी तरफ हम जब बढ़ते हैं तो बसपा के साथ, बसपा का आधार लगातार 2012 के बाद से गिरता ही जा रहा है। हर चुनाव दर चुनाव उसका वोट परसेंटेज बढ़ा गिरा है।
बिल्कुल।
2014 में अकेले चुनाव लड़ती है, जीरो सीटें आती हैं। 2019 में वो गठबंधन के साथ लड़ती है तो उसका बढ़ के जो इजाफा है वो जाके 10 सीटों पहुंच जाता है। लेकिन 2017 में हम देखते हैं, 2022 में वो अके, अकेले चुनाव लड़ती है तो फिर वही सीट जो है सीटों पे आके सिमट जाती है।
जी।
तो क्या बसपा अब किस नई रणनीति के साथ आई है? लेकिन अभी तक बसपा के जो कैंडिडेट आए हैं, मैंने पहले जो कैंडिडेट देखा था उसमें मुझे लगा था कि वो समाजवादी पार्टी के लिए बड़ा झटका देंगी मायावती, लेकिन जो दूसरे और तीसरे अब लगातार जिससे कैंडिडेट आ रहे हैं, अगर उसको हम देखते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा देखते हैं समाजवादी पार्टी जो कैंडिडेट खेल रही है वो पिछड़ों पे खेल रही है, बसपा जो खेल रही है और बीजेपी जो खेल रही है वो अति पिछड़ों पे खेल रही है।
जी।
तो ये जो अति पिछड़ा कार्ड है, अभी तक जो हमने देखा था कि बसपा या समाजवादी पार्टी मुस्लिम वोट बैंक खेलती रही हैं, वो इस बार बसपा और सपा दोनों की लिस्ट में बहुत कम दिख रहा है।
जी।
मेरठ हम देख रहे हैं, बिजनौर देख रहे हैं, मुजफ्फरनगर देख रहे हैं, ये बड़ी मुस्लिम डोमिनेटेड सीटें हैं, लेकिन यहाँ पे समाजवादी पार्टी हो या फिर बीएसपी हो, दोनों ने यहाँ पे मुस्लिम कैंडिडेट नहीं दिए हैं। तो मुझे लगता है इस बार का चुनाव दिलचस्प होगा और ये चीजें जो अभी दिखेंगी अभी, क्योंकि जो अति पिछड़े कैंडिडेट बसपा के आ रहे हैं वो क्या बीजेपी को नुकसान करेंगे? क्योंकि जो अति पिछड़े वोट 2014 से लेके भारतीय जनता पार्टी अपने साथ जोड़े हुई है, मायावती बहुत दिन बाद ये दांव खेलने जा रही हैं।
बिल्कुल।
ये दांव कितना वोट बैंक में तब्दील होगा, जीत का कितना आधार बनेगा, ये तो अभी समय के साथ बढ़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल देखने वाला होगा।